Hello students, I am Nandlal and you are watching No Doubt Educational Channel. तो स्टूडेंट्स, आज हम लोग प्रतिशत के कुछ ऐसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों का स्टडी करेंगे जो हमारे वन डे एग्जाम के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। साथ ही साथ हमारे इस दैनिक जीवन में भी इसका बहुत ज़्यादा उपयोग है, कहीं बिजनेस में, कहीं कंपनियों में और अन्य कई जगहों पे प्रतिशत का बहुत ही इम्पोर्टेंस है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रतिशत, प्रतिशत का मतलब होता है प्रतिशत, प्रति प्लस सत, सत मतलब सौ, प्रति मतलब हर, मतलब हर सत मतलब सौ पे, मतलब कि percentage calculated on every hundred. इसमें सबसे पहले हम लोग समझते हैं कि किसी भी डेसिमल नंबर को, सबसे पहला ट्रिक है हमारा कि कैसे हम लोग डेसिमल नंबर, फ्रैक्शनल नंबर को कन्वर्ट करते हैं प्रतिशत में, percentage में। मतलब how to convert the rational number and decimal, decimal, decimal number into percentage. तो जैसे मान लीजिए कि थ्री बाई फोर है, थ्री बाई फोर फ्रैक्शन में है और इसी चीज़ को मैं अगर डेसिमल में लिखता हूँ तो इस टाइप से होता है। जब मैं इसको कन्वर्ट करता हूँ percentage में तो सबसे पहले हमें हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देते हैं। दोनों नंबरों में हंड्रेड से मल्टीप्लाई करने पे ये कन्वर्ट हो जाता है सेवेंटी फाइव परसेंट में। और इसी प्रकार point zero seven point seven five multiply hundred is equal to seventy five percent. तो देखें कि सबसे पहला ट्रिक यही है कि कोई भी फ्रैक्शनल नंबर या डेसिमल नंबर को percentage में कैसे कन्वर्ट करें। तो चलिए देखते हैं दूसरा ट्रिक, इसी के अपोजिट। इसका अपोजिट ट्रिक ये है कि यदि कोई percentage आए जैसे सेवेंटी फाइव परसेंट या ट्वेंटी फाइव परसेंट, तो इसको हम लोग कैसे कन्वर्ट करें डेसिमल में या फ्रैक्शन में। अपोजिट है पहले ट्रिक का। तो इसके लिए क्या करते हैं कि ट्वेंटी फाइव और परसेंट मीन्स होता है बाई हंड्रेड इक्वल टू, अगर हम इसको फ्रैक्शन में लिखना चाहें फाइव फाइव जब ट्वेंटी फाइव तो यहाँ पे हो जाएगा फाइव बाई ट्वेंटी, या इसको हम लोग डेसिमल में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो पॉइंट टू फाइव होता है। तो देखिए किसी भी जैसे परसेंटेज को हम लोग फ्रैक्शन में या डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो चलिए देखते हैं तीसरा ट्रिक क्या है। तीसरा ट्रिक में कोई भी नंबर का प्रतिशत कैसे निकालें। जैसे मैं पूछ, मैं बोलता हूँ twenty five percent of three hundred. देखिए ये भी इम्पोर्टेंट बात है कि थ्री हंड्रेड का ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होगा, या इसको इंग्लिश में twenty five percent of three hundred या तीन सौ का पच्चीस परसेंट हिंदी में भी बोल सकते हैं। और हमारे इस चैनल पे आप लोग इंग्लिश मीडियम या हिंदी मीडियम के दोनों स्टूडेंट्स आसानी से समझ सकते हैं। तो इसके लिए क्या करते हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंटेज का मतलब होता है बाई हंड्रेड, मल्टीप्लाई ऑफ का मतलब होता है मल्टीप्लाई थ्री हंड्रेड। उस कंडीशन में ये थ्री हो जाता है, टोटल सेवेंटी फाइव होता है। इसका मतलब है कि तीन सौ का पच्चीस परसेंट पचहत्तर होता है। इसमें इस ट्रिक में x का मान कहीं भी हो सकता है, थोड़ा सा समझ लेते हैं इसको। जैसे मान लीजिए कि बोलेगा कि x percent of three hundred is equal to one hundred twenty, तो x का वैल्यू बताओ। तो सेम टू सेम प्रोसेस है, x percent means divide hundred, of means multiply three hundred equal to one hundred twenty. जब इसको हम क्रॉस करते हैं तो आ जाता है three x equal to one hundred twenty, या थ्री से इसको हम डायरेक्ट कटा देते हैं फोर्टी, तो x is equal to forty. तो x का मान फोर्टी होता है। अब x का कंडीशन यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है। चलिए एक दूसरे कंडीशन में देखते हैं, जब x का वैल्यू यहाँ रहता है तो हम कैसे निकालेंगे इसको। जैसे मान लीजिए twenty percent of x is equal to one twenty, find the value of x।
तो same to same 20% means divide 100, off means multiply x equal to 120। देखिए यहाँ पे अगर x का वैल्यू निकालना है तो x को यहाँ पे छोड़ देंगे और देखिए ये 120 है, ठीक है, और ये जो नीचे का वैल्यू है डिनोमिनेटर 100, ये ऊपर चला जाएगा और ऊपर का जो वैल्यू है वहाँ नीचे आके अपना कंडीशन क्लियर कर देगा। X इक्वल टू 600 होगा। तो इस, इस प्रकार हमारा ये ट्रिक कंप्लीट होता है। तो चलिए हम और कुछ क्वेश्चन देखते हैं। अब किसी नंबर का परसेंट कैसे निकालें। जैसे अगर कोई कहता है कि आपके पूरे सब्जेक्ट में टोटल मार्क 500 है और आपको उस मार्क्स में से 200 मार्क्स मिले हैं तो कितना परसेंट है, वाट परसेंट, इसको बोलते हैं हम लोग वाट परसेंट। इसको इंग्लिश में लिखते हैं what percent of 500 is 200। देखिए पूछेगा कि what percent of 500 is 200, मतलब कि 500 का कितना परसेंट 200 है। तो या ऐसे भी कह सकते हैं, या एक ये भी क्वेश्चन आएगा कि आप कि राम के पास राम 500 अंकों में से 200 अंक प्राप्त करता है तो उसका प्रतिशत कितना है, जैसे हम लोग मार्कशीट में निकाला जाता है। तो इसके लिए हम लोग करते हैं percent is equal to obtain mark. यहाँ पे देखिए ऑब्टेन मतलब प्राप्तांक कितना प्राप्त किया है बाई टोटल मार्क, टोटल कितना है इंटू हंड्रेड, इससे निकलता है। तो जैसे ऑब्टेन मार्क मतलब कितने अंक प्राप्त किया है, टोटल मार्क कितने मार्क्स में से इंटू हंड्रेड, उस कंडीशन में यहाँ पे फोर्टी परसेंट होता है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इस पे बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हैं। और जो हमारे नए व्यूअर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं उनका भी हमारे चैनल पे स्वागत है। यदि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन प्रेस करके अपना नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि अगला वीडियो या अन्य वीडियो आपके पास आसानी से पहुंच सके। तो अब आता है next trick, more or less percent. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट, आर लेस परसेंट बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। आप इस पॉइंट को बहुत ही तरीके से क्लियर करें क्योंकि ये बहुत क्वेश्चन आपके किसी भी एग्जाम में रिपीट करता रहता है। इसको समझने के लिए मोर मतलब होता है अधिक और लेस मतलब होता है कम। जैसे एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझते हैं। जैसे राम के पास तीस मैंगो है और श्याम के पास बीस मैंगो है। थोड़ा समझिए इसको। राम के पास ट्वेंटी मैंगो और श्याम के पास, राम के पास थर्टी मैंगो और श्याम के पास ट्वेंटी मैंगो है। तो यहाँ पे दो क्वेश्चन आता है। ये कहता है कि राम का मैंगो श्याम के मैंगो से कितना परसेंट अधिक है, या दूसरा क्वेश्चन पूछेगा कि श्याम का मैंगो राम का मैंगो से कितना परसेंट कम है। तो दोनों कंडीशन में हम लोग लेस या मोर परसेंट के द्वारा निकाल सकते हैं। चलिए हमको पहला ट्रिक में ये प्राप्त करना है कि राम का मैंगो श्याम के मैंगो से कितना परसेंट अधिक है। तो यहाँ पे हम लोग मोर परसेंट का फार्मूला लगाएंगे। मोर परसेंट बराबर मोर वैल्यू अर्थात कितना ज़्यादा है या दोनों का डिफरेंस कितना है, ये भी लिख सकते हैं आप लोग। डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस कितना है बाय दोनों में से लेस वैल्यू जो है वो है इंटू हंड्रेड। देखिए यहाँ पे, या इसको शॉर्ट तरीके से कहेंगे तो more percent is equal to X difference by less value, मतलब hundred minus X into hundred का फार्मूला लगाएंगे। और ये दोनों में से आप किसी भी तरीके से इसको समझ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए more percent is equal to difference, difference मतलब दोनों का डिफरेंस कितना है, टेन का डिफरेंस है, by less value, less value में हम लोग ट्वेंटी का इस्तेमाल करेंगे इंटू हंड्रेड। इस कंडीशन में आपका फिफ्टी परसेंट होता है। अर्थात राम के पास श्याम के पास से मैंगो से फिफ्टी परसेंट अधिक है। अब दूसरे में श्याम के पास राम के पास से कितना परसेंट कम है, यहाँ लेस परसेंट का फार्मूला लगाएंगे। तो यहाँ पे लेस परसेंट में क्या होता है, कि जब हमको लेस परसेंट निकालना होगा तो यहाँ पे देखेंगे कि कितना लेस है ये, अर्थात डिफरेंस, वही प्रश्न वही है, डिफरेंस बाय यहाँ लेस है तो यहाँ पे मोर वैल्यू होगा। देखिए ये उल्टा चलता है इंटू हंड्रेड के इस्तेमाल से। तो डिफरेंस कितने का है, टेन का, more value means thirty into hundred, उस कंडीशन में three hundred by three is equal to thirty three point three three percent या thirty three whole one by three percent होता है। इस प्रकार आप लोग इसको आसानी से निकाल पाएंगे, less and less or more percent. इसके बाद अगला पॉइंट है, किसी भी नंबर के डिफरेंस परसेंटेज निकालना। जैसे मान लीजिए कहा गया कि x percent of 500 plus 500 या 25% ऑफ 600 इक्वल टू 150, तो find the value of x. तो इस कंडीशन में हम लोग सेम टू सेम ट्रिक से चलते हैं, सॉल्व करने आना चाहिए। X percentage means divide 100 multiply 500 plus 25 percentage means 100 off मतलब मल्टीप्लाई 600 इक्वल टू 150। इस कंडीशन में हमारा फाइव एक्स प्लस यहाँ पे six one hundred fifty is equal to one hundred fifty, तो five x is equal to one hundred fifty minus one hundred fifty. देखिए यहाँ पे प्लस है, इधर जाएगा माइनस हो जाएगा, तो five x is equal to zero, x is equal to zero हो जाएगा। यहाँ पे जीरो बाई फाइव होगा तो जीरो होता है। तो इस टाइप से हम लोग किसी भी प्रश्न का उत्तर आसानी से दे सकते हैं। तो चलिए कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। अब एक ट्रिक और है, इंक्रीज या डिक्रीज परसेंट, इंक्रीज और डिक्रीज परसेंट। यहाँ पे देखिए घटना या बढ़ना या घटना, मतलब बढ़ना या घटना, ये थोड़ा समझते हैं। जैसे मान लीजिए कि राम के पास, राम की सैलरी पाँच हज़ार है और कुछ दिन के बाद उनकी सैलरी छः हज़ार हो जाती है, तो कितना इंक्रीज़ हुआ है। किसी व्यक्ति की सैलरी अगर पाँच हज़ार से छः हज़ार हो जाती है तो कितना इंक्रीज़ हुआ है, अर्थात इंक्रीज परसेंट से निकलेगा। तो इसका होता है कि इंक्रीज परसेंट बराबर इंक्रीज वैल्यू, मतलब कि कितना वैल्यू बढ़ा है, और बाय इनिशियल वैल्यू इंटू हंड्रेड। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे increase percent means increase value, कितना इंक्रीज हुआ, इनिशियल वैल्यू स्टार्ट में कितना था और इंटू हंड्रेड। जैसे इंक्रीज वैल्यू का मतलब होता है फाइव हंड्रेड से सिक्स हंड्रेड हो गया, सिक्स फाइव थाउजेंड से सिक्स थाउजेंड हो गया, तो वन थाउजेंड इंक्रीज हुआ है, और by initial value five thousand into hundred. इस कंडीशन में यहाँ से ये कैंसिल हो जाता है, फाइव टू जा टेन होता है, तो इसका मतलब है कि यह वैल्यू ट्वेंटी परसेंट बढ़ा हुआ है। और इसी चीज़ का अपोजिट डिक्रीज़ होता है, उसको भी समझ लेते हैं। यहाँ पे मान लीजिए कि किसी वस्तु की कीमत ट्वेंटी रुपीज़ है और वह डिक्रीज़ होके घट के सिक्स ट्वेंटी है और घट के ये सिक्सटीन हो जाती है, तो बताता है कितना डिक्रीज़ हुआ है, मतलब कितना घटा हुआ है, या घटा परसेंट क्या है। यहाँ बड़ा परसेंट था, उसके पहले बाद में अब ये घटा परसेंट है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे डिक्रीज़ हुआ है। डिक्रीज़ मतलब होता है कम होना, तो इसका कितना परसेंट हुआ, तो डिक्रीज़ परसेंट बराबर वही जहाँ पे इंक्रीज़ था वहाँ पे अब हो गया decrease percent, decrease value by initial value into hundred equal to decrease value में कितना डिक्रीज़ हुआ है, देखिए यहाँ पे माइनस फोर हुआ है, चार घटा हुआ है, और स्टार्टिंग में कितना था, ट्वेंटी था, इंटू हंड्रेड, तो यहाँ पे फाइव बार में ये भी ट्वेंटी फाइव परसेंट डिक्रीज़ हुआ है, कम हुआ है। अर्थात अगर कम निकालना है तो कितना कम हुआ, शुरू में कितना था इंटू हंड्रेड, अधिक हुआ तो कितना अधिक हुआ, शुरू में कितना था इंटू हंड्रेड। तो इस तरीके से हम लोग इंक्रीज़ या डिक्रीज़ परसेंट आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। तो चलिए अगले ट्रिक्स में समझते हैं। एक लास्ट ट्रिक है, एक नगर की जनसंख्या बीस हज़ार है। मान लीजिए कि कोई नगर की जनसंख्या बीस हज़ार है, वह प्रतिवर्ष पाँच परसेंट की दर से बढ़ रही है, मतलब कि उसकी जनसंख्या प्रति सौ पे, सौ आदमी पे पाँच आदमी बढ़ रहा है, अर्थात पाँच परसेंट बढ़ रहा है। तो बताइए दो साल में, दो वर्ष में इसकी जनसंख्या कितनी हो जाएगी? देखिए यहाँ पे, तो ऐसे प्रश्न में जब इनिशियल वैल्यू दिया है, मतलब कि कितना था, कितना परसेंट बढ़ रहा है कितने वर्ष में, इसके लिए हमारे पास एक ट्रिक है। जैसे P बराबर P zero one plus R by hundred का पावर एन का इस्तेमाल करें। जैसे स्टार्ट में आपके पास बीस हज़ार जनसंख्या थी और पाँच परसेंट रेट से दो वर्ष में कितना हो जाएगा, तो इस कंडीशन में आप लोग बीस हज़ार गुणे one hundred five by hundred होता है। यहाँ पे कैलकुलेट करने पर hundred plus five one hundred five by hundred multiply one hundred five by hundred, तो उस कंडीशन में दो और दो चार, वन टू थ्री फोर, और इस कंडीशन में इन दोनों का मल्टीप्लाई इंटू टू, तो वन हंड्रेड फाइव का हो जाएगा ट्वेंटी फाइव और वन हंड्रेड टेन, तो ये हो जाएगा two into one zero one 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 zero two five is equal to two two zero five zero. अर्थात बीस हज़ार की जनसंख्या पाँच परसेंट की दर से दो वर्ष में बाईस हज़ार पचास हो जाएगी, ट्वेंटी टू थाउजेंड फिफ्टी। तो इस प्रकार हम लोग इसमें इसको आसानी से निकाल पाते हैं। और इसी प्रश्न में एक थोड़ा सा और बदलाव कर दूं कि एक नगर की जनसंख्या बीस हज़ार है, वह पहले वर्ष पाँच परसेंट और दूसरे वर्ष दस परसेंट की दर से बढ़ी, तो बताइए कि लगातार दो वर्षों में उनकी जनसंख्या कितनी हो गई। तो इसमें क्या बदलाव है, पी जीरो पहला है पाँच परसेंट बढ़ी, या ऐसे भी लिख सकते हैं आर वन बाई हंड्रेड और दूसरे में one plus R two by hundred का इस्तेमाल करेंगे। देखिए क्योंकि यहाँ पे रेट अलग अलग था दो वर्ष, पहला वर्ष में पाँच परसेंट, दूसरे वर्ष में दस परसेंट, अगर और आ जाएगा तीसरे वर्ष में पंद्रह परसेंट या बीस परसेंट, तो इसी तरह से हम लोग one plus R three by hundred लेके कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पे सीरीज है ये, तो यहाँ पे P बराबर पी जीरो का value twenty thousand multiply one plus five by hundred into one minus one plus ten by hundred. यहाँ भी हम लोग कैलकुलेट कर देंगे twenty thousand into one hundred five by hundred, one hundred ten by hundred, one two three four, one two three four, और इस कंडीशन में वन हंड्रेड इसका मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा आपका two hundred, two hundred ten into one one zero equal to one one two zero one one two zero zero और वन वन टू थ्री टू। इस कंडीशन में तेईस हज़ार एक सौ अर्थात twenty three thousand one hundred होता है। कब? जब बीस हज़ार की जनसंख्या पहले साल पाँच वर्ष पाँच परसेंट और दूसरे साल दस परसेंट बढ़ती है तो दो साल के बाद इसकी जनसंख्या तेईस हज़ार एक सौ होती है। तो स्टूडेंट्स, आज हमने आप लोगों को परसेंटेज के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का स्टडी कराया। इसी तरह के बहुत सारे क्वेश्चन हमारे किताबों में पड़ी पड़ी हैं, आप लोग उसको देख सकते हैं। अगर किसी क्वेश्चन को समझने में दिक्कत हो तो आप लोग बेझिझक हमारे व्हाट्सएप नंबर से पूछ सकते हैं, इसको समझ सकते हैं। और साथ में आ, ये बता दें कि अगले वीडियो हमारा जो है परसेंटेज का ही रहेगा। परसेंटेज के कुछ और हाई लेवल में ले जाने का प्रयास किया हूँ। ये हमारा परसेंटेज का पहला वीडियो है, दूसरा वीडियो मैं आप लोगों के लिए रिलीज करूँगा। और हाँ, एक और महत्वपूर्ण सूचना कि आप लोगों के लिए मैं जीएस का एक ऐसा मास्टर प्लान बनाया हूँ जिसमें आप लोगों को नियर अबाउट प्रत्येक दिन 20 से 25 जीएस आपको मिलता रहेगा। लोअर लेवल से हायर लेवल तक, इंटरमीडिएट तक के सारे जीएस मैं अपने कुछ वीडियो में कंटिन्यू क्लियर कर दूंगा। और साथ में मैं छोटे लेवल से बड़े लेवल तक साइंस के कुछ एक्टिविटी लेकर आप लोगों के बीच बहुत जल्दी आ रहा हूं, तो बने रहिए हमारे इस चैनल में। और अपने भाइयों के लिए हमारे वीडियो शेयर करना ना भूलें, क्योंकि वह भी हमारी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। शेयर अधिक से अधिक करें ताकि हमारा हौसला बुलंद रहे और मैं आप लोगों के लिए कुछ बेहतर कर पाऊँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।